हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे Global Variable की, Static Variable की और Local Variable की। हम लोग बात करेंगे स्कोप्स की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं Global Variable के बारे में, ठीक है। जैसे आपको नेम से ही समझ में आ रहा है यहाँ पर Global, कोई भी वेरिएबल Global कब बनता है? जब उसको मेन से पहले लिखा जाए। मेन से पहले अगर मैंने लिख दिया इसे int x is equal to ten, तो इसका मतलब ये Global होगा। Global कहने का मतलब क्या है कि चाहे आप इसके अंदर 50 फंक्शन बनाएं, कितना भी चाहे लंबा कोड लिखें, जब तक ये प्रोग्राम चलेगा, ठीक है, तब तक आपका ये फंक्शन, ये जो वेरिएबल है वो एक्सेस किया जा सकेगा। जब तक ये प्रोग्राम चलेगा तब तक इसको आप एक्सेस कर सकते हैं। इसका स्कोप पूरे प्रोग्राम में रहेगा और इसकी LifeTime भी पूरे प्रोग्राम में रहेगी। तो यहाँ पर देखिए स्कोप कहने का क्या मतलब है और LifeTime कहने का क्या मतलब है। तो यहाँ पर देखिए जो Global Variable होता है, जो उसका स्कोप होता है वो पूरे प्रोग्राम में होता है। अब स्कोप समझ लेते हैं, स्कोप क्या है। स्कोप मतलब कि कहाँ कहाँ पर मैं इसको एक्सेस कर सकता हूँ। अगर मेन के अंदर, ठीक है, मेन प्रोग्राम के अंदर मैंने लिखा इस तरह से सी आउट और मैंने x को प्रिंट करवाया, ठीक है, और यहाँ पर मैंने मेन के अंदर कोई भी वेरिएबल नहीं दिया है, तो ये x क्या प्रिंट करेगा, ये ये वाला x प्रिंट करेगा, Global, Global Variable वाला, ठीक है। अगर मैंने कोई यहाँ पर फंक्शन बनाया है, जैसे मैंने फंक्शन का नेम बनाया फन नेम से, इसके अंदर मैंने यहाँ पर सी आउट लिखा, ठीक है, और मैं x को एक्सेस करा रहा हूँ, तो ये x किसको एक्सेस करेगा, Global Variable को एक्सेस करेगा। अगर यहाँ पर आपने कोई फंक्शन, यहाँ पर अगर आपने सेम नेम से वेरिएबल नहीं दिया है तो, ठीक है, तो इसका स्कोप कहाँ है, पूरे प्रोग्राम में है, कहीं भी आप इसे एक्सेस कर सकते हैं। और इसकी LifeTime क्या है, ये हटेगा कब, देखिए आपका मेमोरी में सबसे पहले तो जो आपका मेन होगा उसके लिए आपको सेक्शन दिया जाएगा, ठीक है, ठीक है, और, और कोई फंक्शन लिखते हैं तो उसके लिए आपको एक यहाँ पर अलग मेमोरी दी जाएगी। फिर एक मेमोरी होती है, मैंने आपको बताया था Static Variable के लिए और Global Variable के लिए। तो यहाँ पर जो Global Variables होते हैं इनके लिए एक अलग मेमोरी इनको मिलती है, ठीक है, जो कोड सेक्शन पे आती है, कोड सेक्शन पे। उसके बाद आता है आपका स्टैक, ठीक है, फिर आता है आपका हीप, ठीक है, स्टैक ऊपर को बढ़ेगा, हीप नीचे को आएगा। तो यहाँ पर देखिए जो Global Variable है, यहाँ पर जैसे मैंने x is equal to ten create किया तो यहाँ पर Global Variable एक क्रिएट हो गया, ठीक है, x की वैल्यू यहाँ पर 10 हो गई, ठीक हो गया। अब Static Variable के बारे में बात करेंगे, ठीक है, पहले हम जान लेते हैं Global Variable। अब ये डिलीट कब होगा मेमोरी से, जब पूरा प्रोग्राम बन जाएगा, क्रिएट हो जाएगा, सारी लाइन एग्जीक्यूट हो जाएंगी, उसके बाद यहाँ से ये मेमोरी से हटेगा, ठीक है, वरना नहीं हटेगा। तो स्कोप समझ गए, LifeTime समझ गए। स्कोप होता है कहाँ कहाँ उसको एक्सेस कर सकते हैं, LifeTime होती है कि वो मेमोरी से कब हट रहा है, ठीक है। अब हम बात करते हैं Local Variable की, फिर हम बात करेंगे Static Variable की। Local Variable क्या होता है? लोकल वेल, Local Variable सिर्फ एक ब्लॉक तक या तो एक फंक्शन तक ही।
इसका स्कोप रहता है। स्कोप कहाँ तक रहेगा, एक ब्लॉक तक या तो फंक्शन तक। अब देखिए ब्लॉक कहने का क्या मतलब है, लेट अस सपोज कीजिए मैंने यहाँ पर अपना मेन फंक्शन लिया, ठीक है, इसके अंदर मैंने यहाँ पर एक वेरिएबल लिया int x is equal to ten name से, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पर ऐसे कर्ली ब्रेसेस लगाया, ये जो बॉडी है, ठीक है, ये कर्ली ब्रेसेस हैं, ये आपका फॉर के अंदर भी हो सकता है, वाइल के अंदर भी हो सकता है, और आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, एक ब्लॉक क्रिएट कर सकते हैं। इसके अंदर मैंने यहाँ पर int x is equal to ten यहाँ पर इस तरह से लिखा और मैंने इसको सी आउट करवाया, प्रिंट करवाया x को। तो अब आप सोच रहे होंगे ये x किसको प्रिंट करेगा, ये वाले 20 को प्रिंट करेगा, इसको 20 कर लेते हैं, या फिर इस 10 को प्रिंट करेगा। मैंने आपसे कहा था जो Local Variable होगा उसका ब्लॉक और फंक्शन तक ही होगा। तो यहाँ पर ये जो ब्लॉक है, ठीक है, ये x सिर्फ इसी ब्लॉक के स्टार्टिंग में जैसी ये लाइन आएगी वैसे ये क्रिएट हो जाएगा, x is equal to ten create हो गया ये, ठीक है। और जैसे ही हम प्रिंट कर देंगे, जैसे ही ये इसके एंड में पहुंचेगा ये डिलीट हो जाएगा यहाँ से। तो इसका स्कोप क्या है, इस ब्लॉक तक है, और इसकी LifeTime क्या है, इस ब्लॉक ही तक है, ठीक है। इसके बाहर इसको अगर मैं लिखाना चाहूँ इस तरह से सी आउट, ठीक है, x यहाँ पर प्रिंट करवाऊँ, अगर मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ इस लाइन को, तो ये, ये x इस x की वैल्यू 10 को प्रिंट नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा प्रिंट? क्योंकि यहाँ पर जब ये ढूंढेगा x को तो उससे पहले तो ये डिलीट हो चुका होगा इसी लाइन पे, ठीक है। तो इसका स्कोप क्या है, सिर्फ इस ब्लॉक तक है, ठीक है। अगर मैं यहाँ से ये लाइन हटा देता हूँ, ठीक है, ये लाइन मैंने यहाँ पर से हटा दी और मैंने यहाँ पर क्या किया, इससे पहले, इस ब्लॉक से पहले int x is equal to twenty मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है और मैं इसको प्रिंट करवा रहा हूँ। तो ये x क्या करेगा, सबसे पहले अपने ब्लॉक में ढूंढेगा, इसको ब्लॉक में नहीं मिला, फिर ये क्या करेगा, अपने फंक्शन में ढूंढेगा, ठीक है, या फिर इससे ऊपर जो ब्लॉक होगा उसमें ढूंढेगा। क्योंकि हो सकता है आपने एक ब्लॉक बनाया, आपने एक ब्लॉक बनाया, उसके अंदर एक और ब्लॉक बनाया, ठीक है, इस तरीके से, और यहाँ पर आपने x की वैल्यू 10 दी है, और यहाँ पर आपने x की वैल्यू 20 दी है, फिर आप x को प्रिंट करवा रहे हैं तो ये 20 प्रिंट करेगा। अगर यहाँ से मैं हटा देता हूँ इस लाइन को तो ये x कितना प्रिंट करेगा, 10 प्रिंट करेगा। तो देखिए ये क्या करेगा, अपनी हायरार्की में जाएगा, अपने से ऊपर जाएगा और कहाँ तक जाएगा, सिर्फ फंक्शन तक। ब्लॉक इसको मिला, ठीक है, इसके ऊपर अगर एक और ब्लॉक होगा तो वहाँ तक जाएगा, वरना सिर्फ फंक्शन तक जाएगा। तो ये x किसको प्रिंट करेगा, सिर्फ यहाँ पर ये 20 को प्रिंट करके दे देगा, ये आउटपुट मुझे 20 देगा, ठीक है। एग्जाम्पल से भी देखेंगे तो इसका स्कोप समझ में आ गया। स्कोप क्या होता है, अगर ब्लॉक के अंदर डिफाइन किया है तो ब्लॉक ही तक स्कोप होगा, ब्लॉक के बाहर डिफाइन किया है और किसी ब्लॉक के अंदर उसको आप एक्सेस कर रहे हैं तो आप कर सकते हैं एक्सेस, क्योंकि जो ये एक्स है इसका स्कोप कहाँ है, इसका स्कोप यहाँ से स्टार्ट है और जब तक हमारा मेन का फंक्शन खत्म नहीं हो जाता वहाँ तक इसका स्कोप है। उसके अंदर चाहे आप कितने भी ब्लॉक बनाएं, 10 बनाएं, 20 बनाएं, उन सब के अंदर इसका एक्सेस होगा इस एक्स का, ठीक है। और इसकी LifeTime भी कहाँ तक होगी, जहाँ तक ये मेन, जहाँ से मेन के अंदर है तो मेन की बॉडी जब तक खत्म नहीं हो जाती तब तक इसका स्कोप रहेगा। तो इस केस में जो आपके Local Variable होते हैं उनका स्कोप और जो उनकी LifeTime होती है, LifeTime वो दोनों ही इक्वल होती हैं, और किसके ऊपर इक्वल होती हैं, ब्लॉक के या फिर फंक्शन के इक्वल होती हैं। अब हम समझते हैं Static को। Static काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है।
Static में दो चीज़ें होती हैं, दो चीज़ें हमें ध्यान देनी है। सबसे पहला स्कोप और दूसरा LifeTime. यहाँ पर देखिए स्कोप यहाँ पर LifeTime के बराबर नहीं होता, स्कोप हमेशा छोटा होता है LifeTime से। कहने का मतलब क्या है मेरा, स्कोप छोटा होता है LifeTime से। यहाँ पर देखिए जब भी आप किसी भी वेरिएबल के आगे Static लगाते हैं, ठीक है, तो ये बताते हैं आप कि ये Static टाइप का है। मैंने यहाँ पर ये बताया x is equal to ten, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर ये मेमोरी में क्या होगा, जैसे मैंने आपको बताया था, आपका कोड के लिए मेमोरी होती है, उसका Global Variable के लिए मेमोरी होती है और उसका Static Variable के लिए मेमोरी होती है। तो यहाँ पर Static जो है, अगर मान लीजिए मैंने कोई फंक्शन बनाया एफ नेम से, फंक्शन है फन नेम से, उसके अंदर मैंने एक फंक्शन बनाया है, ठीक है। इस फंक्शन यहाँ पर एंड हो जा रहा है, यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ पर एंड हो जा रहा है, ठीक है। और फिर मैं इसको यहाँ पर सी आउट करवा रहा हूँ, प्रिंट करवा रहा हूँ एक्स को, ठीक है। तो ये एक्स कितना प्रिंट करके देगा, टेन प्रिंट करके देगा, क्योंकि इसका स्कोप सिर्फ इस ब्लॉक से लेकर स्टार्ट है, जहाँ से ये लाइन हुई है और ये ब्लॉक तक एंड हो जाएगा, ठीक है। इसका स्कोप, स्कोप की बात कर रहा हूँ, LifeTime की बात नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पर Static Variable x is equal to ten यहाँ पर क्रिएट होगा, ठीक है, Static Variable ब्लॉक में अपने कोड में, ठीक है। लेकिन ये यहाँ से डिलीट नहीं होगा, ये बात समझ में आई। जैसे ये फंक्शन एंड कर जाएगा तब भी ये डिलीट नहीं होगा। ये डिलीट कब होगा, जब आपका प्रोग्राम पूरा एग्जीक्यूट हो जाएगा, उसके बाद ही ये डिलीट होगा। तो इसकी जो स्कोप होता है हमेशा कम होता है LifeTime से, मतलब स्कोप क्या है, सिर्फ इस लाइन से यहाँ तक है, लेकिन LifeTime क्या है, LifeTime throughout the program है, ठीक है। जब तक प्रोग्राम खत्म नहीं होता तब तक इसकी LifeTime है, मतलब ये डिलीट नहीं होगा, ठीक है। अब इसका यूजेस कहाँ पर आता है वो भी हम देख लेंगे, ठीक है। अब देखिए इसका यूजेस कहाँ पर आता है, इसका यूजेस वहाँ पर आता है जहाँ पर आपको बार बार फंक्शन कॉल कराना है, लेकिन आपको प्रीवियस स्टेट भी अपनी याद करके रखनी है, मेंटेन करके रखनी है। लेट अस सपोज कीजिए मैंने यहाँ पर एक फन नेम से एक फंक्शन बनाया, ठीक है। यहाँ पर मैंने Static Variable दिया इसको, ठीक है, int x is equal to मैंने टेन दिया, ठीक हो गया। अब मैं यहाँ पर क्या करा रहा हूँ, x is equal to x multiply by two करवा रहा हूँ और मैं यहाँ पर सी आउट करवा रहा हूँ x की वैल्यू, ठीक है। मेन फंक्शन को ही लिख दे रहा हूँ, मेन फंक्शन मैंने यहाँ पर लिखा, ठीक है। मेन फंक्शन के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, इस फंक्शन को फन को कॉल करवा रहा हूँ तीन टाइम्स। यहाँ पर इस फंक्शन को मैंने यहाँ पर कॉल करवाया तीन टाइम्स। तो यहाँ पर देखिए पहले क्या होगा, मान लीजिए Static नहीं है, इस केस में क्या होगा, फन यहाँ पर इसको मिला, फन कॉल हुआ, तो यहाँ पर देखिए मेमोरी में किस तरह से होगा, ये हमारा मेन होगा, ठीक है, ये हमारा फन होगा, ठीक हो गया। इसके लिए अलग मेमोरी होगी, इसके लिए अलग मेमोरी होगी। तो यहाँ पर स्टैक में क्या होगा, मेन अपने वेरिएबल को क्रिएट करेगा, कोई वेरिएबल नहीं है इस केस में, तो ये क्या करेगा, फंक्शन क्या करेगा, अपने वेरिएबल को क्रिएट करेगा। फंक्शन के पास वेरिएबल कौन से है, एक्स वेरिएबल है जिसमें हम वैल्यू टेन रख रहे हैं, ठीक है। यहाँ से ये स्टार्ट हुआ, x is equal to ten मिला, टेन इसने रखा, एक्स को टू से मल्टीप्लाई किया, इसको किया ट्वेंटी, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्रिंट होके आ जाएगा ट्वेंटी, ठीक है। फिर जैसे ही ये ब्लॉक एंड होगा, यहाँ पर से क्या होगा, ये मेमोरी से इसको उड़ा देगा, ठीक है। फिर यहाँ से फंक्शन कॉल हुआ, फन कॉल हुआ फिर से, ठीक है। फिर से फन जब कॉल हुआ, जब ये पहली लाइन मिली इसको int x is equal to ten, ये क्या करेगा, एक्स को टेन असाइन कर देगा, फिर मल्टीप्लाई करेगा टू से, इसको ट्वेंटी बनाएगा, ठीक है, फिर प्रिंट आउट करेगा तो यहाँ भी ट्वेंटी प्रिंट होकर आ जाएगा, ठीक है। फिर जैसे ही ब्लॉक एंड होगा वैसे ही ये इसको डिलीट कर देगा, ठीक है। ये आप समझ में आ गए। थर्ड केस में भी ऐसे ही होगा, ट्वेंटी प्रिंट होकर आ जाएगा और जैसे ही हमारा फंक्शन खत्म होगा तो ये डिलीट हो जाएगा। मैं चाहता हूँ कि ऐसा ना हो, ठीक है, ये अपनी प्रीवियस स्टेट को याद रखे, जो इसने मल्टीप्लाई कर रखा है उसको याद रखे। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसको Static बना दूंगा। अब क्या होगा, अब देखिए क्या होगा, आपने फन को कॉल किया, ठीक है, फन को कॉल किया, इसको Static मिला यहाँ पर, ये समझ गया कि Static वेरिएबल है, तो यहाँ पर ये क्या करेगा, <coughs> Static वेरिएबल क्रिएट कर देगा। टेन यहाँ पर इसने क्रिएट कर दिया, अभी टेन बन गया ट्वेंटी नेक्स्ट लाइन पे, तो इसको ये ट्वेंटी बना देगा, ठीक है, ट्वेंटी बना दिया इसने इसको। ट्वेंटी बनाने के बाद ये प्रिंट हो गया, तो यहाँ ट्वेंटी प्रिंट हो गया, आ गया। दोबारा से फंक्शन कॉल हुआ तो ये देखेगा Static इंट एक्स, तो ये कहेगा पहले से ही बना हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पर कुछ भी एक्शन परफॉर्म नहीं होगा, ठीक है, ना ये डिलीट होगा फंक्शन कंप्लीट होने पे, ठीक है, ना ये दोबारा से असाइन होगा। तो यहाँ पर ट्वेंटी की वैल्यू ट्वेंटी ही रहेगी, ठीक है। <clears throat> Static में ये समझ में आया कि यहाँ पर ब्लॉक एंड होने पे ये डिलीट नहीं हो रहा है, क्योंकि Static मैंने आपसे क्या कहा था, इसकी LifeTime कब तक होती है, जब तक पूरा प्रोग्राम खत्म नहीं हो जाता। अभी तक प्रोग्राम खत्म नहीं हुआ, अभी ये फंक्शन एंड होना बाकी है और ये फंक्शन एंड होना बाकी है, ठीक है। मल्टीप्लाई हुआ, ट्वेंटी से बन जाएगा कितना, फोर्टी, फिर सी आउट हो गया तो ये फोर्टी प्रिंट आउट करके देगा हमें, ठीक है। फिर से फंक्शन कॉल हुआ, अभी इसने देखा फिर से फोर्टी की फोर्टी वैल्यू इसको मिली, एक्स की वैल्यू इसने फिर से मल्टीप्लाई कर दी, एट्टी कर दी, और यहाँ पर एट्टी प्रिंट होके आ गया। फंक्शन कंप्लीट हो गया, फंक्शन एंड हो गया, मेन फंक्शन खत्म हो गया। इसका मतलब क्या हुआ, अब इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको मेमोरी से हटा देगा। तो ये होता है इसका LifeTime. इसका LifeTime क्या होता है, प्रोग्राम तक, ठीक है, लेकिन इसका स्कोप क्या होता है, सिर्फ यहाँ तक। इस ब्लॉक के बाहर अगर आप लिखेंगे सी आउट प्रिंट एक्स इस तरह से, तो ये प्रिंट नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि इसका ब्लॉक क्या है, सिर्फ यहीं तक है, इसका स्कोप सिर्फ इसके ब्लॉक तक है, लेकिन LifeTime है वो थ्रू आउट द प्रोग्राम है। एग्जाम्पल समझ लेते हैं अब। यहाँ पर क्या है, सबसे पहले एक Global वेरिएबल, ये हमारा Global है, ठीक है, इसका स्कोप कहाँ होगा, यहाँ से ये स्टार्ट हुआ है तो पूरा आपके थ्रू आउट द प्रोग्राम चलेगा, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पर क्या किया है, एक फंक्शन को अपने डिक्लेयर किया हुआ है, फंक्शन को डिक्लेयर किया, फिर मैंने मेन फंक्शन यहाँ पर चलाया। मेन फंक्शन में मेरा एक वेरिएबल है x is equal to five, एक है x is equal to twenty five, ठीक है। अगर मैं इसको यहाँ पर से रन करता हूँ तो ये x प्रिंट क्या कर देगा, ट्वेंटी फाइव प्रिंट करके देगा। इसको रन करके दिखाता हूँ पहले। रन करके दिखाया तो फर्स्ट लाइन जो निकल के आएगी ट्वेंटी फाइव रिटर्न होके आएगी। अगर मैं इसको कमेंट कर देता हूँ, ये देखेगा, अब देखिए x, ये x अपनी वैल्यू ढूंढ रहा है, ठीक है, तो ये अपने ब्लॉक के बाहर जाएगा, ठीक है, बाहर जा सकता है, अंदर नहीं आ सकता है, ये समझ रहे हैं। स्कोप में क्या होगा कि x जो है X is equal to five जो है, इसका स्कोप कहाँ से है? इसका स्कोप ये पूरे मेन के प्रोग्राम तक है, यहाँ तक ये एंड नहीं हो रहा है कर्ली ब्रेसेस यहाँ तक, तो ये इसके अंदर भी है, ठीक है। वो तो हमने क्या किया था, int x is equal to twenty five कर दिया था, तो यहाँ पर जो x था वो सबसे पहले अपने सबसे पास वाली वैल्यू को ढूंढेगा, तो x को 25 मिल गई, 25 प्रिंट कर दिया इसने। इस केस में अगर मैंने इसको कमेंट कर दिया, अब देखिए x 5 प्रिंट करेगा ये, ठीक है। इसको मैं रन करता हूँ डिलीट करके फिर से, तो यहाँ आप देखेंगे कि वैल्यू जो निकल के आएगी वो 5 प्रिंट होके आएगी, ठीक है। ये समझ में आया, इसको अनकमेंट कर दिया मैंने। फिर देखिए उसके बाद मैंने क्या किया है, यहाँ पर x की वैल्यू को प्रिंट करवाया है। अब ये x की वैल्यू क्या करेगा, इस ब्लॉक के अंदर नहीं देखेगा, ठीक है। ये क्या देखेगा, सिर्फ अपने स्कोप में देखेगा। अपने स्कोप में क्या मिल रहा है इसको, यहाँ पर ये मिल रहा है x की वैल्यू 5, तो ये मुझे 5 प्रिंट करके देगा। ये देखिए यहाँ पर ये 5 आ रहा है। अब ये 10 किसकी वजह से आ रहा है, डिस्प्ले की वजह से आ रहा है, वो मैं समझाऊंगा आपको आपको 10 कैसे आया, ठीक है। और फिर Static वेरिएबल का एग्जाम्पल भी हम लेंगे। ये जो 5 आया तीसरे नंबर पे, ये इस 5 से आया है, ठीक हो गया। तो ये आप समझ गए होंगे कि Global और Local वेरिएबल क्या होता है। अभी देखिए अगर मुझे यहाँ पर ये x की जगह पे ये Global वेरिएबल एक्सेस कराना है, 54 एक्सेस करवाना है, तो कैसे करा सकता हूँ? तो मैं लगाऊंगा कोलन कोलन, तो इससे क्या होगा, मैं Global वैल्यू को एक्सेस कर पाऊंगा, 54 को एक्सेस कर पाऊंगा। तो यहाँ पर जहाँ पर 5 लिखा आ रहा था वहाँ पर कितना लिखा आएगा, 54 लिखा हुआ आएगा। अगर मैं यहाँ पर भी कोलन कोलन लगा लेता हूँ तो ये भी क्या करेगा, Global वैल्यू को एक्सेस करेगा। यहाँ पर फर्स्ट लाइन में भी क्या आएगा, 54 लिखा हुआ आएगा। देखिए 54 लिखा हुआ आया, ये आप समझ गए। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे मैंने आपको बताया था नॉर्मल वेरिएबल के केस में जब मैं डिस्प्ले को कॉल कर रहा हूँ तो डिस्प्ले क्या कर रहा है, x की वैल्यू 5 कर रहा है, मल्टीप्लाई कर रहा है 2 से, तो 10 प्रिंट करके दे रहा है। फिर से डिस्प्ले कॉल हुआ, फिर से वो 5 को मल्टीप्लाई कर रहा है 2 से, यहाँ पर 10 आउटपुट दे दे रहा है। फिर ये भी डिस्प्ले भी वही कर रहा है, ये भी 10 देगा और ये भी 10 देगा। तो इसलिए हमें जो आउटपुट देखने को मिल रहा है वो 10 10 10 देखने को मिल रहा है, ठीक है। अगर आप देखें तो 10 10 10, ठीक हो गया। अब देखिए अगर मैं इसको यहाँ पर से Static कर देता हूँ, उससे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। अगर मैंने यहाँ पर इसको कमेंट कर दिया इस तरीके से, ठीक है, तो यहाँ पर ये x की वैल्यू किसको एक्सेस करेगा सबसे पहले। अगर सबसे पहले मैंने डिस्प्ले को यहाँ से कॉल किया है इधर से, ठीक है, सबसे पहला वाला डिस्प्ले ये वाला कॉल होगा, तो ये x, ये वाले x की वैल्यू प्रिंट करेगा या Global वैल्यू प्रिंट करेगा। तो यहाँ पर आप देखिए ये क्या करेगा, अगर इसको अपने फंक्शन में नहीं मिलेगा तो ये Global वेरिएबल में दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर ये क्या करेगा, देखिए 54 को एक्सेस कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर ये क्या है, 54 है, ठीक है। पहली बार जब डिस्प्ले कॉल हुआ तो इसने क्या करा, Global वैल्यू को यहाँ पर एक्सेस किया, ठीक है। अगर ये Global वेरिएबल नहीं होता तो यहाँ पर ये एरर दिखाई देता।
इसको यहाँ से मैंने हटा दिया। अब देखिए मैं इसको यहाँ पर से फिर से स्टार्ट कर देता हूँ और इस केस में मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसको कर दूँगा Static. अब देखिए डिफरेंस कितना आएगा। सबसे पहले ये डिस्प्ले जब कॉल होगा, ये वाला डिस्प्ले, यहाँ पर एक्स की वैल्यू थी फाइव, ठीक है, मल्टीप्लाई हो जाएगी टेन हो जाएगी, फिर यहाँ पर टेन प्रिंट हो जाएगी, इसका मतलब ये टेन प्रिंट करके देगा। फिर उसके बाद यहाँ पर ये डिस्प्ले कॉल हुआ सेकेंड टाइम, तो यहाँ पर क्या हुआ, पहले से ही टेन वैल्यू थी वो टू से मल्टीप्लाई हो जाएगी, ट्वेंटी यहाँ पर प्रिंट होगा। फिर ये पहले से ही ट्वेंटी वैल्यू थी, मल्टीप्लाई होके फोर्टी हो जाएगी, पहले से ही फोर्टी वैल्यू थी, मल्टीप्लाई होके एट्टी हो जाएगी, ठीक है। अपने आंसर को देखेंगे तो यहाँ पर देखिए ट्वेंटी, फोर्टी, एट्टी और ये टेन, ये वाला टेन, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Static वेरिएबल किस तरह से काम कर रहा है। स्कोप सिर्फ यहीं तक है इसका, ये डिस्प्ले तक का, ठीक है। अगर मैं इसको देखिए यहाँ पर इसको Static बनाऊँ, अगर static int x is equal to twenty five, ठीक है, ऐसे करते हैं, इसको एक और ब्लॉक के अंदर लिखते हैं। इसको मैंने कट किया यहाँ से और इस ब्लॉक के अंदर लिख दिया। अब देखिए ब्लॉक को ज़रा सही से कर लेते हैं ताकि आपको सही से दिखाई दे। ये Static ब्लॉक इस ब्लॉक तक ही सीमित है, इसके बाहर मैं इसको अगर एक्सेस करना चाहूँगा तो नहीं कर पाऊँगा। देखिए कॉपी किया मैंने यहाँ से कोड और इस ब्लॉक के बाहर मैंने इसको यहाँ पर प्रिंट कर दिया एक्स की वैल्यू, ठीक है। यहाँ से इसको रीड कर रहा हूँ तो ये एक्स क्या प्रिंट करके देगा। चलिए इसको एक्स नहीं, इसको वाई कर लेते हैं। तो क्या मैं इसको वाई यहाँ पर लिख पाऊँगा और इसको एक्सेस कर पाऊँगा? तो यहाँ पर देखिए इसके अंदर रेड, इसके नीचे रेड कलर की लाइन हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है, एरर यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर भी देख सकते हैं आप जो नेम है हमारे फाइल का, वहाँ पर भी एरर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर एरर है, क्यों है एरर? क्योंकि यहाँ पर ये जो वाई है इसका स्कोप सिर्फ इस ब्लॉक तक है, इसके बाहर नहीं है। तो यहाँ पर जब ये वाई हम लिख रहे हैं तो ये कह रहा है कि ऐसा तो कोई वेरिएबल ही नहीं है वाई नेम से, ठीक हो गया। तो आप ये समझ गए होंगे कहाँ तक इसका स्कोप है। स्कोप सिर्फ यहीं तक है, लेकिन LifeTime ये रहेगा, ठीक है। वाई में आप कितना भी चेंज कर करवा लीजिए, बार बार इसको कॉल करवा लीजिए इस ब्लॉक को। यहाँ पर क्या होगा, इसकी life time throughout the program रहेगी, जो मैंने आपको करके दिखाया, ठीक है। तो आज आप समझ गए होंगे क्या होता है Global वेरिएबल, क्या होता है Static वेरिएबल, क्या होता है Local वेरिएबल, क्या होता है उनका स्कोप, क्या होता है उनकी LifeTime. आज की वीडियो में इतना ही। Thank you watching, good bye, take care.